हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Santosh Kumar Dangi और आज के इस वीडियो लेक्चर में हम बात करने वाले हैं कक्षा दसवीं का जो विषय गणित है, गणित की हाई स्कूल की परीक्षा जून माह 2023 कक्षा दसवीं 75 नंबर का आपका पेपर होगा, तीन घंटे जिसमें टाइम रहेगा, उस सारे के सारे क्वेश्चन के डिटेल हम समझेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर आप एक से लगाकर तो जितने भी सारे आपके क्वेश्चंस जो बनते हैं सारे के सारे प्रश्नों के उत्तर मैं आज इस वीडियो में आपको कवर करवाऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप जितने भी सारे क्वेश्चन आप अच्छी तरह से इन क्वेश्चन को समझ लीजिए, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट बनने जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर देख लेते हैं हाई स्कूल लेने के एक बार में फिर बता देता हूँ, हाई स्कूल परीक्षा जून माह 2023 के पेपर के बारे में संपूर्ण एनालिसिस हम करने जा रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देख लीजिए जरा, पहला प्रश्न आपके सामने डिस्प्ले पर सही विकल्प चुनकर लिखिए। दो संख्या ए और बी इस प्रकार है कि A into B is equal to sixty four है, तो एच सी एफ, इसमें एच सी एफ ज्ञात करना है, A B is equal to sixteen है तो एल सी एम ए बी बराबर होगा। तो यहाँ पर ऑप्शंस आपके चार ऑप्शंस हैं, यानी कि पहले में फोर ऑप्शन आ रहा है, दूसरे में एट ऑप्शन, तीसरे में थर्टी टू और चौथे में आपका टू हंड्रेड फिफ्टी सिक्स ऑप्शन आ रहा है। तो यहाँ पर आपका जो, जब हम इसका एलसीएम अगर लेंगे तो आपका सही और राइट उत्तर हो जाएगा आपका ए वाला ऑप्शन से, यानी कि ए वाला ऑप्शन से आपका सही होगा। देखो कभी-कभी ऐसा प्रश्न भी पूछ सकता है यहाँ पर कि बारह और पंद्रह का एचसीएफ होगा, तो बारह और पंद्रह का जब हम एचसीएफ निकालेंगे तो बारह और पंद्रह का एचसीएफ का आंसर क्या आ जाएगा, थ्री आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको इस प्रकार के क्वेश्चन से देखने को मिल सकते हैं। दूसरा प्रश्न देख लेते हैं। तो दूसरा प्रश्न है आपका, यदि किसी द्विघात बहुपद A x square plus B x plus C के शून्यांक ए और बी हो तो ए डॉट बी का मान होगा, तो सही उत्तर हो जाएगा आपका सी अपान ए, ठीक है, सी अपान ए आपका करेक्ट उत्तर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर इसी प्रकार के प्रश्न आप इससे संबंधित मिले जुले क्वेश्चन देख लीजिए, आपको बिल्कुल इसी प्रकार के प्रश्न देखने को मिलेगा। उसके बाद में तीसरा प्रश्न देख लो, A अपा A one upon A two is equal to B one upon B two is equal to C one upon C two का आंसर अपने को निकालना है। तो यह एक अनंत अनेक हल होंगे, है ना। वीडियो ज़्यादा अधिक लंबा ना हो इसलिए आप क्वेश्चन देख लीजिए, ये वाला क्वेश्चन है सारा का सारे और उसका सही उत्तर हो जाएगा आपका सी ऑप्शन से आपका सही होगा, जिसमें अनंत अनेक हल होंगे, ठीक है। अगर आपको वीडियो का स्पीड ज़्यादा लगता है तो आप यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले लें, क्वेश्चन को नोट कर लें, समझ लें, ठीक है। आगे देख लीजिए क्वेश्चन क्रमांक फोर आपका पूछा गया, यानी कि श्रेणी सिक्स ट्वेल्व और एटीन का कौन सा पद फिफ्टी फोर, फिफ्टी फोर है, तो नौवां पद आपका फिफ्टी फोर होगा, यानी कि यहाँ पर आपका सी ऑप्शन से सही होगा, ठीक है। तो इसी से रिलेटेड क्वेश्चन आपको एग्जाम में अलग-अलग प्रकार के क्वेश्चंस भी देखने को मिल सकता है, ठीक है। आगे देख लो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्रमांक फाइव जो आपके सामने जो डिस्प्ले पर उसका जब, जब हम इसका कोण निकालेंगे तो यहाँ पर आपका 90 डिग्री का कोण निकलेगा, यानी कि सी ऑप्शन से आपका सही होगा। नंबर सिक्स के क्वेश्चन के आंसर की बात करते हैं तो यहाँ पर आपका पहला वाला ऑप्शन इसमें सही होगा, ठीक है। तो आप इन क्वेश्चन से, इससे रिलेटेड क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर लीजिए। देखो कभी-कभी इस वाला प्रश्न में एक दो प्रश्न और मैं आपको इंपॉर्टेंट बता रहा हूँ, जैसे कि दो समरूप त्रिभुजों की भुजाओं का अनुपात फोर अपान नाइन है, तो त्रिभुजों के क्षेत्रफल का अनुपात क्या होगा बताइए। तो यहाँ पर आपका यानी कि एक बार फिर सुन लीजिए क्वेश्चन, दो समरूप समरूप त्रिभुजों का भुजाओं का अनुपात कितना है, फोर अपान नाइन है, ठीक है। तो दो त्रिभुजों के क्षेत्रफल का अनुपात क्या होगा, तो सही उत्तर मैं आपको उत्तर बता देता हूं, आप और निकाल कर देख लीजिएगा, टू अनुपात थ्री, ठीक है। ये भी आपका इंपॉर्टेंट प्रश्न है। आगे देख लो प्रश्न क्रमांक टू में आपका रिक्त स्थान भरने के लिए आपको प्रश्न मिलेगा। प्रत्येक भाज्य संख्या को संख्याओं के गुणनफल फल के रूप में व्यक्त किया जा सकता है, तो आपका सही उत्तर हो जाएगा अभाज्य। क्या उत्तर हो जाएगा, अभाज्य। यहाँ पर अगर नेक्स्ट क्वेश्चन अगर ऐसा पूछ ले कि रूट टू एक संख्या है, तो ये रूट टू क्या है, तो ये परिमेय है या अपरिमेय, इसका आंसर मुझे आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना। दूसरा प्रश्न देख लो, द्विघात समीकरण के विविक्त कर का सूत्र है d is equal to B, B square minus four A C, है ना, आपका उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री, यदि किसी समांतर श्रेणी का एन व पद three plus A two N O हो तो श्रेणी का प्रथम पद होगा यानी कि फाइव होगा। फिर क्वेश्चन नंबर फोर, दो समान कोणिक त्रिभुजों में उनकी संगत भुजाओं का अनुपात सदैव क्या कैसा होता है, समान होता है। कैसा होता है, समान होता है। तीन मीटर ऊंची मीनार के पाँच से तीन मीटर दूर स्थित बिंदु पर मीनार की चोटी का उन्नयन कोण कितना होगा, 45 डिग्री होगा। तो ठीक है, तो इसी प्रकार के प्रश्न आपको एग्जाम में आएंगे। जैसा कि समरूप त्रिभुजों की संगत भुजाएं होती है, एक प्रश्न मैं आपसे पूछ रहा हूँ, समरूप त्रिभुज की संगत भुजाएं होती है, कितनी होती है, समानुपात होती है कि समान होती है, समानुपात होती है कि समान होती है, ये आपको बताना है। तो क्या होगी, समानुपात, ठीक है। अगला प्रश्न देख लो, यानी कि यहाँ पर प्रश्न क्रमांक थ्री, सॉरी एक और यहाँ पर इसमें बच गया सिक्स, वृत्त को दो भुजाओं पर परिच्छेद प्रतिच्छेदक करने वाली रेखा को क्या कहते हैं, तो उसको कहते हैं छेदक रेखा। उसके बाद में सही जोड़ी बनाइए, तो सही जोड़ी वाले यहाँ पर सिक्स प्रश्न आए हैं, उनके ऑब्जेक्टिव सामने हैं। तो यहाँ पर हमने यहाँ पर इसके नंबर डाल रखे हैं, आप नंबर मिला लीजिए, यानी कि पहले का आपका बन जाएगा एफ वाला ऑप्शन, ये एफ वाला लगा देते हैं। दूसरा यानी कि सेक थीटा का आंसर बन जाएगा आपका ए अपन कॉस थीटा। उसके बाद में तीसरा जो प्रश्न है उसका सही आंसर हो जाएगा ई वाला ऑप्शन, ये वाला ई ऑप्शन। फिर उसके बाद में चौथे का सी वाला ऑप्शन, उसके बाद में पांचवे का बी वाला ऑप्शन, नंबर सिक्स का डी वाला ऑप्शन, ठीक है। ये यहाँ पर भी नंबर भी लिखे, आप अच्छे से इनको मिला लीजिए। फिर उसके बाद में नंबर फोर, एक शब्द वाक्य में उत्तर दीजिए। यदि किसी द्विघात समीकरण के विविक्तकर का मान धनात्मक हो तो उस समीकरण के मूल्यों की प्रकृति कौन सी होगी? तो मूल वास्तविक है और दोनों समान है, असमान है, मूल वास्तविक और दोनों असमान है, आपका सही उत्तर हो जाएगा। क्या सभी वर्ग समरूप होते हैं? बिल्कुल हाँ होते हैं। वृत्त की स्पर्श रेखा वृत्त को कितने बिंदुओं पर स्पर्श करती है? तो दो बिंदुओं पर, है ना। उसके बाद में प्रश्न क्रमांक फोर का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि इसका आंसर आप क्या निकाल रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव है, घनाभ के संपूर्ण पृष्ठ का सूत्र लिखिए। तो टू एच कोष्टक में एल प्लस एच। उसके बाद में नंबर सिक्स का बहुलक क्या होगा? तो सेवन होगा, है ना। तो यहाँ पर बच्चों आपको इस प्रकार से संबंधित मिलते जुलते एक वाक्य में प्रश्न देखने को मिल सकता है। एक और मैं प्रश्न आपको बता सक बता देता हूँ कि ताकि आप इनको भी अच्छे से रीड कर लीजिएगा, समझ लीजिएगा कि क्या भुजाओं सिक्स सेंटीमीटर, एट सेंटीमीटर एवं टेन सेंटीमीटर में निर्मित त्रिभुज कोण समकोण त्रिभुज होगा। एक बार फिर प्रश्न सुन लीजिए, क्या भुजाओं सिक्स सेंटीमीटर, एट सेंटीमीटर एवं टेन सेंटीमीटर से निर्मित त्रिभुज समकोण त्रिभुज होगा? तो समकोण होगा कि नहीं होगा? तो त्रिभुज समकोण होगा। ये वाला भी एक इंपॉर्टेंट प्रश्न है। उसके बाद में एक प्रश्न फिर सुन लीजिए, यहाँ पर एक वाक्य में उत्तर लिखिए। मैं आपको एक और प्रश्न बता देता हूँ। यदि किसी द्विघात समीकरण के विविक्तिकर का मान ऋणात्मक हो तो उस समीकरण के मूल्यों का की प्रकृति कैसी होगी? ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। पाइथागोरस प्रमेय का कथन लिखिए, ये भी आपको एग्जाम में देखने को मिल सकता है। तो ये जो प्रश्न है जो मैं आपको मिलते जुलते इंपॉर्टेंट प्रश्न की श्रृंखला आपको मैं बता रहा हूँ। आगे देख लो, सत्य और असत्य अपने को यहाँ पर छांटना है। आ, किसी बिंदु का भुज, भुज शून्य है तो कोटि थ्री है तब वह एक्स अक्ष पर स्थित होगा। तो ये क्या हो जाएगा आपका असत्य हो जाएगा। क्या हो जाएगा? असत्य, है ना। सत्य और असत्य ही लिखना है इसमें। यहाँ पर आपको फैल्स ट्रू नहीं लिखना है, आमना नहीं लिखना है, हाँ ना नहीं करना है और ऐसे क्रॉस भी नहीं करना है। आपको यहाँ पर सत्य और अगर सत्य है तो सत्य और असत्य जैसे कि पहला असत्य लिखना है आंसर। आपको ऐसे ही एग्जाम में लिख कर आना है। और आपको पेपर से डर नहीं, डरना नहीं है, यानी कि आपको पेपर जब तक कि पेपर की आप अच्छे से समझेंगे नहीं, अगर आपने पेपर को अच्छे से समझ लिया मतलब आ, आपने आधे क्वेश्चंस के आंसर सॉल्व कर दिए, ठीक है। तो आप पेपर को अच्छे से एक दो तीन बार रीड करिए, समझिए, उसके बाद में आप उसके आंसर लिखिएगा। दूसरा प्रश्न, यदि किसी द्विघात समीकरण के विविधीकरण का मान शून्य है तो उसके मूल वास्तविक और समान होंगे, तो बिल्कुल सत्य है ये। उसके बाद में तीसरा श्रेणी वाला जो आ, के समांतर श्रेणी है, तो ये आपका तीसरा आपका क्या हो जाएगा, सत्य हो जाएगा। उसके बाद में नंबर चौथा, क्षितिज तल के ऊपर की ओर देखने पर दृष्टि रेखा क्षितिज रेखा के साथ अवनमन कोण बनाती है, तो ये आपका असत्य हो गया। उसके बाद में नंबर फाइव, एक किनारे पर बेलनाकार बनाई गई पेंसिल एक शंकु एक बेलन का संयोजक है, है ना। इसका आंसर मुझे सही और गलत क्या है, ये सत्य है क्या असत्य है, मुझे आप बताइएगा, या फिर आप इसके आंसर सर्च कर लीजिए। नेक्स्ट, किसी घटना की प्रायिकता एक से अधिक नहीं हो सकती, तो ये सत्य है। उसके बाद में यहाँ पर ये जो क्वेश्चन क्रमांक सिक्स हैं, सेवन हैं, एट है है ना, ये वाले प्रश्न जो कि इंपॉर्टेंट यहाँ पर हैं। इस हेतु मैं आपको और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस यहाँ पर बता दूंगा, जैसे कि संख्या एक सौ छप्पन को अभाज्य गुणनखंडों के गुणनफल के रूप में व्यक्त कीजिए। एक नया प्रश्न मैं आपको बता रहा हूँ, संख्या एक सौ छप्पन को अभाज्य गुणनखंडों के गुणनफल के रूप में व्यक्त कीजिए, ठीक है। ये वाला ऐसा प्रश्न भी आप देख लेना। उसके बाद में है ना अगला देख लीजिए, यानी कि इनके जो आंसर्स हैं नाइन देख लो, स्क्रीनशॉट ले लो या फिर है ना स्क्रीनशॉट ले लीजिए इन प्रश्नों के नौ और दस ग्यारह सारे के सारे क्वेश्चन ये आपके सामने आ गए हैं, है ना। ये उसके बाद में ये वाला अगला प्रश्न देख लो, है ना, अगले प्रश्न के ये वाले क्वेश्चन सामने आ गए हैं, है ना। तो यहाँ पर उसके बाद में ये पंद्रह से उन्नीस तक के प्रश्न सारे आपके सामने हैं, है ना। क्वेश्चन को नोट कर लो या फिर इन क्वेश्चनों के आंसर देख लीजिए, है ना। तो यहाँ पर ये बाकी के सारे के सारे क्वेश्चन इस प्रकार के क्वेश्चन आपको परीक्षा में देखने को मिलेगा। अब ये रहा हमारे जितने भी सारे क्वेश्चन हैं उनके सॉल्यूशन, ठीक है। ये सारे के सारे क्वेश्चंस के सॉल्यूशन जो आपको क्वेश्चंस अभी बताए थे, इन सारे के सारे क्वेश्चंस के सॉल्यूशन ये रहे। उसके बाद में यहाँ पर देख लो जरा, ये सारे के सारे क्वेश्चंस जो अभी आपको बताए उनके सॉल्यूशन हैं। आप इस इनका स्क्रीनशॉट ले लो या फिर इनके सत्य असत्य जो भी हैं आप नोट कर लो, समझ लो, है ना। मैं यहाँ पर आपको प्रश्न क्रमांक सिक्स का आंसर सामने डिस्प्ले पर यहाँ देख लीजिए, ये पूरा सिक्स का आंसर है ना। क्वेश्चन मैंने बता ही दिया, हम सारे के सारे आंसर अब आपको कवर करवा रहे हैं। उसके बाद में सेवन का आंसर देख लो, एट का आंसर देख लो, ये रहा पूरा एट का आंसर, है ना। उसके बाद में नाइन देख लीजिए, ये रहा नाइन का आंसर। टेन देख लीजिए, टेन का आंसर ये है ना, पूरा का पूरा ही टेन का आंसर्स है ना। आगे देख लो नंबर इलेवन, क्वेश्चन क्रमांक इलेवन का पूरा आंसर, इलेवन का पूरा आंसर देख लीजिए, ये पूरा आंसर प्रश्न क्रमांक इलेवन, ठीक है। यहाँ स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है, या फिर इसको रोक कर लिख लीजिए, आंसर नोट कर लीजिए। थर्टीन देख लीजिए भैया, थर्टीन का पूरा आंसर ये रहा पूरा थर्टीन, प्रश्न क्रमांक थर्टीन का आंसर। उसके बाद में प्रश्न क्रमांक फोर्टीन बता दें, बड़े आगे चलो कर लिया होगा। फोर्टीन देख लो, फोर्टीन के बाद में फिफ्टीन आ गया, फिफ्टीन का आंसर। अथवा का अगर है तो मैंने यहाँ पर अथवा लिखा है, और अगर वो अथवा नहीं है तो वहाँ पर अथवा नहीं लिखा है, है ना, यानी कि अथवा है तो अथवा लिखा है, ठीक है। तो ये वाले प्रश्न क्वेश्चन देख लो। उसके बाद में अगला प्रश्न यानी कि नाइनटीन देख लो, ये वाला आंसर रहा नाइनटीन का, है ना, नाइनटीन ट्वेंटी ट्वेंटी वन। अगला ट्वेंटी वन देख लो, ये ट्वेंटी वन पूरा आंसर, ये ट्वेंटी वन का पूरा आंसर, ये यहाँ से स्क्रीनशॉट ले लो, आगे बढ़ो, ठीक है। ट्वेंटी टू, ट्वेंटी टू का आंसर नोट कर लो यहाँ से, ये पूरा ट्वेंटी टू हो गया, हो गया। आगे बढ़े, ट्वेंटी थ्री देख लो, ये रहा ट्वेंटी थ्री के आंसर्स। तो यहाँ पर जितने भी सारे क्वेश्चन हैं, सारे के सारे क्वेश्चन के फुल सॉल्यूशन आपको इस वीडियो में हमने कवर करवाए, ठीक है। अब बाकी के जितने भी सारे एग्जाम से बाकी जितने भी सारे क्वेश्चन पेपर है, अगर आप उनके भी सॉल्यूशन, किसी भी क्लास के सॉल्यूशन अगर देखना चाहते हैं संपूर्ण फुल सॉल्यूशन, तो प्लीज़ प्लीज़ यार वीडियो को लाइक तो बनता है, वीडियो को लाइक करो, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों मित्रों में शेयर करो। और एक और बात मैं बोलना चाहूँगा कि ये जो क्वेश्चन है एक ये मॉडल पेपर है, है ना, और इसी के समान आपको परीक्षा में एक प्रश्न पत्र देखने को मिल सकता है। मिलते हैं नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। आप सफलता प्राप्त करें। जय हिंद, thank you so much.